Hello everyone, my name is Shivendra Rathod. Today I am going to describe you about the important maxim of law of tort, UBI JUS IBI REMEDIUM. दोस्तों यहाँ पे आपको बोल्ड लेटर्स में एक मैक्सिम दिख रही है, UBI JUS IBI REMEDIUM। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बोल्ड डेफिनेशन है law of tort के लिए, क्योंकि ये बताता है हमको कि किस तरीके से रेमेडीज, रॉन्ग और कंपनसेशन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, कॉम्प्लीमेंट्री हैं। तो आइए जानते हैं कि आखिर क्या मीनिंग है UBI JUS IBI REMEDIUM का। जैसा कि मैंने आपको पहले ही डेफिनेशन में ही बता दिया, where there is a wrong there is a remedy. जहां कहीं भी कोई रॉन्ग होता है, किसी व्यक्ति को हर्ट पहुंचता है जो लॉ के अकॉर्डिंग गलत है, तो वहां पे उसको रेमेडीज या कंपनसेशन मिलता है। अब देखते हैं दोस्तों कि आखिर रॉन्ग क्या कहा जाता है टॉर्ट में। It is presumed that whenever a wrong is committed, it means that legal duties have been omitted. मतलब जहां कहीं भी किसी व्यक्ति की कोई लीगल ड्यूटीज या लीगल कर्तव्य बनता था कि वो उस कार्य को करे, बट वो उसको ओमिट करता है या गलत ढंग से करता है, तो उसको हम कहते हैं रॉन्ग। और इसी रॉन्ग के लिए मिल सकता है कंपनसेशन या रेमेडीज जिस भी व्यक्ति को हर्ट पहुंचता है। अब यहाँ पे देखिए, जो डेफिनेशन में बात कही थी मैंने, where there is a right there is remedy. और ये रेमेडीज कब मिलेंगी? जब उस व्यक्ति का राइट होगा। जो भी लीगल ड्यूटीज ओमिट हैं, अगर उसके लिए किसी व्यक्ति को राइट प्रोवाइड किया गया था तो इस बेसिस पे उसको रेमेडीज या कंपनसेशन दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम जानते हैं कि आखिर UBI JUS IBI REMEDIUM maxim का किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ और इसका शाब्दिक अर्थ किस तरीके से लिया जाता है। तो सबसे पहला वर्ड है हमारे पास जस्ट, जिसको हम जस्टिस से रिलेट करके भी ले सकते हैं, जिसका मतलब होता है legal authority to do something और टू डिमांड समथिंग। किसी व्यक्ति का जो लीगल अथॉरिटी होती है, जो जस्टिस के लिए वो मांग करता है, कोर्ट में जाता है और अपने एक्शन को लेता है, तो उसको हम कहते हैं जस। और वहीं रेमेडियम का मतलब होता है that the person has the right of action in court of law. ये हर एक व्यक्ति का जो कह सकते हैं एक राइट होता है, कोर्ट में जाके वो जो भी उसके साथ रॉन्ग हुआ है उसके लिए कंपनसेशन मान सकता है, दूसरे व्यक्ति के खिलाफ आरोप लगा सकता है या उसको सजा के लिए याचना कर सकता है, तो उसको हम कहते हैं रेमेडियम। अब यहाँ पे लियो फीस्ट वर्सेस यंग का केस है जिसमें कहा गया था there is no wrong without a remedy. अगर किसी भी रॉन्ग के लिए लीगल, अ, रेमेडीज नहीं मिल रही हैं तो उसको हम लीगल रॉन्ग नहीं मेंशन करेंगे।
अब यहाँ पे एक चीज और दोस्तों देखिएगा, there are many moral and political wrong but are not actionable. हर तरीके के रॉन्ग जिसको हम मॉरलिटी से रिलेट करके ले ले, पॉलिटिकल रॉन्ग से रिलेट करके ले ले, तो उसके लिए हमें रेमेडीज प्रोवाइड नहीं की जाएँगी। यहाँ पे सिर्फ जो बात की गई है वो लीगल रॉन्ग्स के लिए की गई है, जो विधिक रूप से गलत कार्य होते हैं जिसमें ड्यूटीज का ओमिशन होता है, तो उनको ही सिर्फ हम कहते हैं रॉन्ग और उसके लिए हमें रेमेडीज या कंपनसेशन प्रोवाइड किए जाते हैं। अब जो चीज दोस्तों मैं आपको बताना चाहता था उसी को एक एग्जाम्पल के द्वारा समझ लेते हैं। जैसा कि एक कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसको स्टैम्प पेपर पे बनना चाहिए था बट उसको ओरली सबमिट कर दिया जाता है। अब सरकमस्टेंसेस कुछ ऐसी बनती हैं कि जो दूसरी पार्टी थी उसको कुछ इररिवोकेबल हार्म से कॉज होता है, बट यहाँ पे जो लीगल रेमेडीज हैं वो अवेलेबल नहीं होती हैं। अब जो मैक्सिम है वो कहती थी where there is no legal remedy there is no legal wrong. ये जस्टिस स्टीफन भी अप्रोप्रिएटली कंसीडर करते हैं where there is no legal remedy there is no legal wrong, क्योंकि जहाँ कहीं भी लीगल रेमेडीज प्रोवाइड की जाती हैं सिर्फ वहीं पे हम लीगल रॉन्ग को कंसीडर करते हैं या वहीं पे लीगल रॉन्ग माना जाता है। इसीलिए जो हर तरीके के रॉन्ग हैं उसके लिए रेमेडीज प्रोवाइड नहीं की जाती हैं। चार जो एसेंशियल पार्ट हैं UBI JUS IBI REMEDIUM maxim के, उनको बहुत ध्यान से समझिए। यहाँ पे आप the maxim UBI JUS IBI REMEDIUM can be applied only where the right exist and that right should be recognised by the court of law. जहाँ कहीं भी राइट एग्जिस्ट करता है और कोर्ट ऑफ लॉ के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड है, सिर्फ वहीं पे UBI JUS IBI REMEDIUM maxim को अप्लाई किया जा सकता है। उन जगहों पे जहाँ पे राइट एग्जिस्ट ही नहीं करता है वहाँ पे ना कोई रेमेडीज मिलती है और ना हम इस मैक्सिम को अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा कहता है a wrongful act must have been done which violate the legal right of a person clearly. वही सेम बात है, बस थोड़ा सा उसको घुमा के बोला गया है यहाँ पे। यहाँ पे कहते हैं violates the legal right of a person clearly, जहाँ कहीं भी लीगल राइट्स को वायलेट किया गया है, और वायलेट कब होगा? जब एग्जिस्ट कर रहा होगा। तो सेम वही चीज है, बस यहाँ पे वायलेशन को दिखा दिया गया है। उसके बाद जो थर्ड पॉइंट है वो बोलता है this maxim can be used only when sufficient relief has not been provided by the court to the person who sustain the injury. जब court of law sufficient relief provide करने में सक्षम नहीं होता है तब इस मैक्सिम का यूज किया जाता है।
फोर्थ पॉइंट कहता है this maxim is applicable if any legal injury has been caused to any person. If no legal injury has been caused then maxim damnum sine injuria will be used. जैसा कि damnum sine injuria में दोस्तों आपने पढ़ा था, जब भी बिना किसी रॉन्ग के रेमेडीज प्रोवाइड की जाती हैं तो उसको हम कहते हैं damnum sine injuria. तो इन केसेस में UBI JUS IBI REMEDIUM को अप्लाई नहीं किया जाता है। अब देखते हैं दोस्तों UBI JUS IBI REMEDIUM maxim के क्या लिमिटेशंस हैं या किन जगहों पे इसको अप्लाई नहीं किया जा सकता है। सबसे पहला पॉइंट कहता है it is not apply to moral and political wrong. जहां कहीं भी मॉरल या पॉलिटिकल रॉन्ग होंगे ये एक्शनेबल नहीं होगा, ये बिल्कुल भी अप्लाई नहीं किया जा सकता है। और इसको उन केसेस में भी अप्लाई नहीं किया जाता है जहां पे प्रॉपर रेमेडीज नहीं दी गई हैं या किसी भी तरीके का ब्रीच ऑफ राइट है under common law. Common law के अंडर अगर ब्रीच ऑफ राइट है तो उसको हम अदर कोर्ट में ले जाएंगे और उसकी जो रेमेडीज होंगी इस मैक्सिम को अप्लाई करके नहीं मिलेंगी। और जो थर्ड पॉइंट है वो कहता है if there is a no legal damage which has been caused to any person then this maxim will not be applicable. जहां भी लीगल डैमेजेस नहीं है वहां भी इस मैक्सिम को अप्लाई करके रेमेडीज प्रोवाइड नहीं की जा सकती हैं। और किसी भी तरीके की रेमेडीज नहीं अवेलेबल हैं उन केसेस में जहां पे ब्रीच ऑफ मैरिज है या पर्सनल कमिटमेंट है, क्योंकि ये एक तरीके से ट्रस्ट पे बेस्ड हैं, जो वही पहली चीज थी जिसको हम बोलते थे लीगल, अ, जो डैमेज है वो होने चाहिए, तो इसको एक तरीके से ये ट्रस्ट पे बेस्ड होती है, इसलिए इसको लीगल डैमेजेस के या लीगल रॉन्ग के अंदर कंसीडर नहीं किया जाता है और इसमें भी जो ये मैक्सिम है उसको अप्लाई नहीं किया जाता है। अब उसके बाद this maxim is also not applicable in case of public nuisance. Public nuisance से भी रिलेटेड जो केस हैं उनमें भी इसको अप्लाई नहीं किया जाता है। और इसमें एक और लिमिटेशन है साथ में, ये सिर्फ तब तक के लिए है अगर वो व्यक्ति ये दिखाने में सक्षम नहीं है कि उसको अदर मेंबर से ज़्यादा की हानि हुई है या जो उसके डैमेजेस हैं वो अदर पब्लिक मेंबर से ज़्यादा हैं। और इस मैक्सिम को उन जगहों पे भी अप्लीकेबल नहीं किया जाता है जहां कहीं भी प्लेंटिफ के वर्क में ही नेग्लिजेंट होता है। मतलब जो प्लेंटिफ है अगर वही रॉन्ग डूअर है तो इसको, इस मैक्सिम को अप्लाई करके रेमेडीज प्रोवाइड नहीं की जा सकती हैं। आपको ध्यान दिलाने के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पे एक बार फिर से injuria sine damnum और damnum sine injuria को मेंशन कर दिया है। ये एक शॉर्ट ओवरव्यू है, मैंने पूरे लेक्चर को कवर कर रखा है अपने अदर वीडियो में, तो आप जाइए प्लेलिस्ट में और damnum sine injuria और injuria sine damnum का लेक्चर कवर करिए। आप अगर एक शॉर्ट ओवरव्यू लेना चाहते हैं तो इसको पढ़िए और समझिए।
अब यहाँ पे दोस्तों हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं UBI JUS IBI REMEDIUM से रिलेटेड। जैसा आप सभी जानते हैं कि लॉ में केसेस का कितना एक अलग ही महत्व होता है और खासकर जब हम law of tort पढ़ रहे हो जिसमें कि लगभग 50% जो सिलेबस है वो कवर होता है केसेस के अकॉर्डिंग, तो एक अलग ही महत्व होता है law of tort में केसेस का, जिसमें हम जानते हैं सबसे पहला केस इसके लिए sardar Pramod Gupta and others versus Amarjeet Singh Kalra का केस। बहुत इंपॉर्टेंट केस है दोस्तों, कई बार प्रीलिम्स के पेपर में भी आपसे पूछा गया है। इसमें जो कोर्ट है वो कहती है it is the duty of the court to protect and maintain the right of parties and help them instead of denying them relief. किसी भी तरीके की रिलीफ को डिनाई किए बिना यह ड्यूटी है कोर्ट की कि वो मेंटेन करे राइट्स को जो पार्टीज हैं और उनको प्रोटेक्ट करे। और इसको एक तरीके से बेसिक प्रिंसिपल भी कहा गया है in the theory of philosophy of law पे। और दूसरा केस है दोस्तों ashby vs white का केस, बहुत इंपॉर्टेंट केस है, इसको मैं पहले ही मेंशन कर चुका हूं, आप मेरे केस लॉस के लेक्चर में इसको देखिए। और उसके बाद DK Basu versus state of West Bengal का केस, खुद फैक्ट पढ़िए आप इसके, और ये जितने भी केस है इन सब में आप इनका ईयर मेंशन करिए। और उसके बाद मैं आपको अलग दिखाता हूं कुछ केस। ये इसमें मरेठी वर्सेस विलियम का केस है, Shiv Kumar Chadha versus municipal corporation of Delhi का केस है, C Veera Thevar versus secretary to government का केस है। तो इन केसेस को आप ध्यान से पढ़िए, इनका ईयर मेंशन करिए, फैक्ट पढ़िए और जानिए कि क्या हुआ है था इन केस में। तो ये आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे UBI JUS IBI REMEDIUM maxim को। दोस्तों हर एक चीज मैं आपको इसलिए एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं ताकि कुछ चीजें आप खुद से सीखें और जानें, और अपने नोट्स जरूर इससे बनाते चलिए और एक अलग तरीके की जिज्ञासा आपके अंदर बढ़ेगी लॉ को जानने की जब आप केस लॉज को पढ़ेंगे। शायद मैं यहाँ पे आपको दो तीन केस ही मेंशन कर दूं, लेकिन जब आप खुद से पढ़ेंगे तो और भी कई नए नए केसेस आपके सामने आएंगे और इस मैक्सिम को समझने में आपको अच्छी तरीके से हेल्प मिल पाएगी। So this is the end of a video. अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और, अ, लिंक्डइन सब जगह पे मुझको फॉलो करिए और लॉ रिगार्डिंग सारी नॉलेज गेन करते रहिए। So thank you guys, thanks a lot.